नमस्कार, नहीं welcome you all world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently western countries के इन्फ्लुएंस में आकर लिथुआनिया नाम के देश ने एक बड़ा स्टेप उठा लिया है और इस कंट्री ने कोशिश ये करी है कि russia को ये तोड़ दे। russia का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा जो यूरोप में है इसको कंप्लीटली डिस्कनेक्ट कर दे russia से। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ kaliningrad की। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये यूरोप का मैप है, ये russia है, ये जो आपको लाल एरिया दिख रहा है ये भी russia का ही पार्ट है, ये है Kaliningrad. नाउ जब से यूएसएसआर टूटा है तब से लेकर अब तक एक एग्रीमेंट था russia, लटविया और लिथुआनिया के बीच में कि russia से एक ट्रेन जाएगी और दोनों देश आराम से उसको एक्सेस देंगे Kaliningrad का। मगर लिथुआनिया ने हाल ही में ये कहा है कि रेलवे लाइन हम ब्लॉक कर देंगे, russia एक सैंक्शन कंट्री है और ऑलरेडी इन लोगों ने रेलवे कार्गो ब्लॉक कर दिया है Kaliningrad को। ये एक मेजर स्टेप है। मैं आपको ये बता दूं, अगर लिथुआनिया ने अपना यहाँ पे निर्णय चेंज नहीं किया, यही एक मेजर फ्लैश पॉइंट हो सकता है वर्ल्ड वॉर थ्री का, और यूरोप में जो अभी वॉर चल रही है ये तेजी से फैल जाएगी। बहुत सारे अमेरिकन, ब्रिटिश जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट ये ऑलरेडी कह रहे हैं कि लिथुआनिया ने जो russia का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा तोड़ने की कोशिश करी है, इससे दुनिया वर्ल्ड वॉर थ्री के एक कदम और आगे जा चुकी है, क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज ने अब डिफैक्टो सीज डाल दिया है Kaliningrad पर, बिल्कुल सीज ही डाल दिया है, एक तरीके से घिराव कर दिया है इस इलाके का कि russia के कोई भी सप्लाईज यहाँ पर नहीं पहुंच पाएगी, यहाँ के लोग सफर करेंगे और इवेंचुअली यहाँ पर रिबेलियन हो जाएगा। russia से लोग कहेंगे कि हमको यहाँ पर रहना ही नहीं है और ये पोलैंड या लिथुआनिया में ये हिस्सा बढ़ जाएगा। तो ये एक बहुत ही डेंजरस गेम खेल रहा है लिथुआनिया। और लिथुआनिया मैं आपको बता दूं ये वो देश है जिसको कुछ ही दिनों पहले russia के पार्लियामेंट में डिस्कस किया गया था। पता है क्यों इसलिए डिस्कस किया गया? क्योंकि russia ने ये यहाँ पर सोचा कि लिथुआनिया की इंडिपेंडेंस को इलीगल करार दे दे। मतलब क्या, देखो यूएसएसआर टूटा फिर लिथुआनिया आज़ाद हुआ, तो टेक्निकली russia यहाँ पर यही कहता है कि लिथुआनिया हमसे टूट कर आज़ाद हुआ है, हमसे टूट कर देश बना है। तो अब russia कह रहा है कि इसकी इंडिपेंडेंस को नल एंड वॉइड कर दे कि गलत तरीके से ये आज़ाद हुआ है। मैं सोच रहा था बैठकर कभी कोई इंडिया में पीएम कह दे ऐसा कि पाकिस्तान भी इलीगल तरीके से इंडिया से आज़ाद हुआ है, हम भी उसको रेजोल्यूशन पास कर दे इस पर। खैर वो अलग मजाक की बात है, मगर जो russia यहाँ पर कर रहा है इट इज़ वेरी वरिंग। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Kaliningrad नेटो के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है और क्यों भविष्य में आप Kaliningrad के बारे में बहुत सुनने वाले हैं and the war in Europe is about to get a lot worse. तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को इन डेप्थ, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में कौन सी स्पेस एजेंसी ने मिल्की वे का अब तक का सबसे ज्यादा कॉम्प्रहेंसिव डिटेल्ड केमिकल मैप तैयार किया है। ये मैप आपको कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे भी दिख जाएगा। यहाँ पर आप देख पाएंगे इट इज एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल, पूरा मिल्की वे जिसमें ऑफ कोर्स हमारा सोलर सिस्टम भी आता है, इसको प्रॉपरली मैप किया गया है। इट इज़ अमेजिंग। तो आपको यहाँ पर बताना है कि किस स्पेस एजेंसी ने रिसेंटली ये किया है, NASA, ISRO, European space agency या फिर Japanese space agency. Comment section में करिए उत्तर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में। नाउ Kaliningrad के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो इसको काफी बार कहा जाता है Russia का अनसिंकेबल एयरक्राफ्ट कैरियर, जो बिल्कुल डीप नेटो टेरिटरी के आपको मिलेगा। और बिल्कुल बात भी ठीक है, लटविया, लिथुआनिया, पोलैंड ये सब नेटो देश है, इनके बिल्कुल बीचों बीच आपको मिलेगा Kaliningrad. और अगर यहाँ पे आप सोच रहे हैं, वेल अगर मान लो लिथुआनिया ने अगर यहाँ से जो एक्सेस है, रेलवे का एक्सेस, ये रोक भी दिया टू Kaliningrad, Russia को प्रॉब्लम नहीं है, Russia सीधा यहाँ पे शिप से पहुंच जाएगा टू Kaliningrad. तो यहाँ पर देखो Russia को मेन प्रॉब्लम ये आएगी कि पहली बात तो कार्गो से बहुत ही आराम आराम से स्लोली पहुंचेगा सामान सेंट पीटर्सबर्ग से यहाँ पर Kaliningrad पे। उसके अलावा एक प्रॉब्लम ये भी आती है कि Russia मिलिट्री जो अपनी वेसल्स है, जो अपनी सबमरीन्स है या फिर जो फ्रिगेट्स है, ये बहुत ही मुश्किल से यहाँ पर पहुंचा पाएगा, क्योंकि रास्ते में बहुत से देश है, इनके इकोनॉमिक जोन पड़ते हैं। तो रशियन नेवी को ध्यान रखना होगा कि किसी का इकोनॉमिक जोन यहाँ पर वॉयलेट ना हो जाए। और उसके अलावा आप देखो तो नेटो की बहुत ज़्यादा आपको प्रेजेंस भी मिलेगी बाल्टिक सी में। तो जो सी एक्सेस है हालांकि अभी के लिए बना हुआ है, मगर ये Russia के लिए कोई प्रॉपर ऑप्शन है नहीं, स्पेशली एक ऐसे टाइम में जब यूरोप की जो बहुत सारी कार्गो शिप्स हैं ये Russia के साथ बिजनेस करने को भी तैयार नहीं है। तो रेलवे नेटवर्क बहुत इंपॉर्टेंट था Russia और Kaliningrad के बीच में एक कनेक्शन एस्टैब्लिश करने के लिए। और सिंस जो ये रेलवे नेटवर्क है, जो रेलवे लाइन है, इसको ब्लॉक कर दिया गया है, अब पूरा यूरोप चिंतित है सुवाल्की कॉरिडोर को लेकर। सुवाल्की कॉरिडोर, ये जो दो शब्द है याद रखना इन द फ्यूचर. अगर मान लीजिए लिथुआनिया ने अपनी पॉलिसी चेंज ना करी तो सुवाल्की कॉरिडोर बहुत न्यूज़ में रहने वाला है, इसके बारे में आप बहुत बार सुनोगे। ये है क्या? ये Russia का आखिरी ऑप्शन होगा Kaliningrad को खुद से प्रॉपरली कनेक्ट करने के लिए, क्योंकि मैं आपको अगर मैप में दिखाऊं, ये Russia यहाँ पर, ये यूक्रेन है, ये यहाँ पर है Kaliningrad. सुवाल्की कॉरिडोर आपको मिलेगा लिथुआनिया और पोलैंड बॉर्डर के बिल्कुल बीचों बीच। ये एक ऐसा कॉरिडोर है जो कनेक्ट करता है बेलारूस को Kaliningrad से। बेलारूस आपको पता होगा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एलाई कंट्री है Russia का, परहैप्स दुनिया में आप कह सकते हैं सबसे ज़्यादा प्रो Russia कंट्री है बेलारूस। तो व्लादिमीर पुतिन का प्लान था बहुत ही लंबे समय से कि जो सुवाल्की कॉरिडोर है बिटवीन पोलैंड और लिथुआनिया, जो बिल्कुल दोनों की इंटरनेशनल बॉर्डर के बीच का छोटा सा एक बफर जोन पड़ता है, Russia इस कॉरिडोर को कब्जा लेगा ताकि प्रॉपरली इनके पास एक एक्सेस हो टू Kaliningrad. और जो अब लिथुआनिया ने कर दिया है, इसके बाद आप देखोगे Russia में आवाज़ उठनी स्टार्ट हो जाएगी कि वी हैव नो ऑप्शन, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। लैंड एक्सेस अगर बना के रखना है Kaliningrad के लिए तो सुवाल्की कॉरिडोर हमको अनेक्स करना होगा, ये हमको छीनना होगा। और जैसे ये छीन लिया, आप देखोगे नेटो का जो एक्सेस है इन बाल्टिक कंट्रीज को, एस्टोनिया, लटविया, लिथुआनिया, ये कट जाएगा। नेटो कोई भी सप्लाईज नहीं बेच पाएगा इन तीन कंट्रीज को। और ये बताया जाता है कि पुतिन का ग्रैंड प्लान है कि सुवाल्की कॉरिडोर को एक बार कब्जा कर तीन चार साल ये वेट करेंगे। सिंस एस्टोनिया, लटविया, लिथुआनिया को नेटो इतनी हेल्प नहीं कर पाएगा लैंड रूट से, उसके बाद Russia आराम से इन कंट्रीज को भी कब्जा सकता है या फिर एटलीस्ट इनका कुछ एरिया अपने अंडर ले सकता है। और इसलिए अगर आप अभी ट्विटर पे जाओगे तो यूरोपियंस, अमेरिकन्स, हर जगह सब लोग सुवाल्की कॉरिडोर के बारे में ही बात कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे बहुत सी ट्वीट्स है, Europe on the verge of erupting into flames, Europe बिल्कुल जलने की कगार पे है, time to add Suwalki corridor to geo strategic lexicon. इसके बारे में यहाँ पे आप देख पाओगे बहुत ट्वीट्स हैं। Everyone is looking at this corridor कि Russia इस कॉरिडोर के बारे में अब क्या करेगा। This will decide कि यूरोप में इन द फ्यूचर दबदबा किसका रहेगा, क्या Russia यहाँ पे दबदबा बनाकर रखेगा या फिर नेटो सुवाल्की कॉरिडोर पे कब्जा बनाकर रखेगा। This will be very interesting to see. Either way Lithuania के इस स्टेप की वजह से दुनिया इंस्टेबिलिटी की तरफ एक कदम और बढ़ा चुकी है। नाउ फाइनली वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि दुनिया का largest chemical map of the Milky Way ये किसने तैयार किया है। तो, तो सही उत्तर इसका है option C, European Space Agency. यहाँ पर आप देख पाओगे mega map of Milky Way adds depth to stars motions, और यूरोपियन यूनियन का जो गाया स्पेस मिशन है उसके अंडर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मैप्स तैयार किए गए हैं। It is very important for science and tech perspective, तो इसको याद रखिएगा। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे I I T, JEE, NEET, bank, SSC, UPSC, आप परचेज कर सकते हैं unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा link. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर upsc, क्लिक करिए upsc पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का यूनिक कोर्स जिसमें आपको हैवी सेविंग होती है अगर आप यूज़ करते हैं प्रोमो कोड PD10। मान लीजिए अगर आपके पास अभी है एक दो साल का टाइम, आराम से आप 2024-25 में upsc का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो जो 24 महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पे अगर आप कोड यूज़ करते हो PD10 तो प्राइसेस गिरने यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will just start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.